सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. This is Directorate of Education GNCT of Delhi's worksheet, worksheet number 18, and it is only for class 8 students. It has taken from the subject English and we will learn and understand formal letter writing, lettertoprincipal in this worksheet. तो देखिए, जैसे आपको याद है कि हमने पिछली क्लासेस में आ, ये सीखा था कि हमें Formal Letter किस तरीके से लिखना चाहिए, तो आज हम इसी तरीके से Formal Letter को हम किस तरीके से लिखते हैं और ख़ास तौर से अपने Principal को हम कैसे लेटर लिखें तो उसके बारे में इस वर्कशीट में समझेंगे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर हमें Principal को लेटर लिखना ही पड़ता है। तो आज हम उसके फॉर्मेट के बारे में समझेंगे कि कैसे कैसे हम उनको लेटर लिखें। So now let's start and understand with me. A formal letter is an official letter that can be written to a principal, an editor, a commissioner or other higher authorities. तो देखिए, जो Formal Letter होता है वो या तो हम एक Principal को लिखते हैं या किसी न्यूज़पेपर के एडिटर को लिखते हैं या किसी कमिश्नर को लिखते हैं या जो भी हायर अथॉरिटीज़ होती हैं, और अक्सर इसी तरीके के लेटर हमें एग्जाम में भी लिखने के लिए आते हैं। वो चाहे एट्थ क्लास हो या ऑनवर्ड्स नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, जो भी क्लास हो, आपको अगर एक बार लिखने का तरीका पता चल जाएगा तो आप बहुत ईजिली उसको लिख पाएंगे। तो आज हम यही सीखेंगे। Today will we shall learn how to write a lettertoprincipal. तो आज हम ये सीखेंगे कि Principal को लेटर कैसे लिखा जाता है। तो देखिए, there are so many reasons for writing a letter to principal, यानी Principal को लेटर लिखने के कई रीजंस हो सकते हैं। एक स्कूल में रहते हुए कई रीजन ऐसे होते हैं जिनके लिए हमें Principal को लेटर लिखना पड़ता है। तो वो रीजन कौन-कौन से हैं, let's see. Request for organising a class और इवेंट, यानी उनसे हम ये रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप हमारे लिए कोई एक क्लास रखवा दीजिए या अपने स्कूल में हमें एक इवेंट कराना है, उसके लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं उनसे। फिर requesting to exempt from a class, जैसे कई बार क्या होता है, हमें बहुत ज़रूरी काम होता है और क्लास अटेंड करना भी ज़रूरी होता है, तो उसमें एग्जेम्पशन के लिए हम उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। फिर लीव एप्लीकेशन, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लास्ट क्लासेस में हमने सिक लीव लिखना सीखा था।
तो वो भी Principal को ही लिखा जाता है। फिर एक्सप्रेसिंग ग्रेटिट्यूड, यानी उनको धन्यवाद करते हुए, उनको आभार व्यक्त करते हुए हम उनको लेटर लिखते हैं। जैसे उन्होंने हमारे विद्यालय के लिए कोई चीज़ कराई या हमारी क्लास के लिए कुछ स्पेशल अरेंजमेंट करवाया, उसके लिए हम उनसे उनको ग्रेटिट्यूड एक्सप्रेस करते हुए लेटर लिख सकते हैं। फिर आस्किंग फॉर परमिशन, यानी किसी चीज़ की परमिशन लेने के लिए भी तो हमें Principal को ही लेटर लिखना पड़ता है ना, तो इसके लिए भी हम Principal को ही लेटर लिखते हैं। तो ये कुछ रीजंस हैं जिनके लिए हम Principal को लेटर लिखते हैं। अब इसका फॉर्मेट कैसा होगा, अगर आप एक बार समझ गए तो आपको कभी ये नहीं भूलेगा और आप कभी भी गलती नहीं करेंगे ऐसे लेटर को लिखने के लिए। तो जल्दी से टेक आउट योर नोटबुक्स और मेरे साथ इसको समझने की कोशिश करें। देखिए, B part is format for writing a lettertoprincipal. Format हमेशा ऐसा ही रहेगा, सिर्फ उसमें चीजें चेंज होती चली जाएँगी। वो क्या है देखते हैं। सबसे पहले हमेशा द Principal लिखते हैं, या कोई भी हायर अथॉरिटी होगी उसको एड्रेस करते हुए हमें लिखना है कि द कमिश्नर या, अ, द जो भी कुछ अभी हमने ऊपर समझा। तो Principal के लिए लिख रहे हैं तो ऊपर उन्हीं का नाम आएगा कि द Principal. Principal है तो फिर स्कूल का नाम, स्कूल नेम और स्कूल का एड्रेस, ये हमेशा लेफ्ट साइड पर हमें लिखना है टॉप पर। याद रखिएगा, द Principal, स्कूल का नाम और स्कूल का एड्रेस। उसके बाद हमें डेट लिखनी है, जिस डेट को हम वो लेटर लिख रहे हैं। जैसे आज की डेट है ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर 2020, तो हम वही डेट लिख देंगे ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर 2020। फिर इसके बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट, यानी किस पर्पस से हम वो लेटर लिख रहे हैं। इसके बाद उसके उनको सैल्यूशन, सैल्यूशन का मतलब होता है कि वो सर हैं या मैम हैं, तो हमें रिस्पेक्टेड लिख के वो लिखना है। अगर सर हैं तो सर, रिस्पेक्टेड सर, और अगर मैम हैं तो रिस्पेक्टेड मैम। उसके बाद बॉडी, बॉडी का मतलब होता है कि हमें अपनी एप्लीकेशन का जो बीच का पार्ट है उसमें क्या-क्या लिखना है। और सबसे लास्ट में आएगा थैंक यू और कैंप कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज का मतलब होता है कि आ लास्ट में आप थैंक यू लिखने के बाद लिखेंगे योर्स ओबिडेंटली या योर्स फेथफुली, यही दो शब्द आते हैं। कई बार सिंसियरली भी हम यूज कर सकते हैं। फिर उसके बाद नेम ऑफ स्टूडेंट, यानी जिसने वो लेटर लिखा है, और स्टूडेंट्स क्लास, यानी उस स्टूडेंट की क्लास। इस तरीके से हमें लिखना है। और पूरा का पूरा फॉर्मेट अगर आप देखेंगे ऊपर से नीचे तक, वो लेफ्ट साइड को ही अलाइन करके लिखा जाएगा, यानी जो ऊपर का जो पोर्शन है वो भी लेफ्ट साइड पर ही लिखा जाएगा और जो क्लोज करने का पोर्शन है वो भी लेफ्ट साइड में ही लिखा जाएगा।
फिर the next part is filling the blanks in the following lettertoprincipal using the clues below. आपको नीचे कुछ क्लूज दे रखे हैं, उसको यूज करते हुए आपको एक लेटर लिखना है Principal को। तो ये तो बहुत ही इजी है और आप इसको अगर एक बार समझ जाएँगे ना तो आप इसमें बस थोड़ा बहुत चेंज करके फिर Principal को बहुत इजीली लेटर लिख सकते हैं। तो write a lettertoprincipal thanking her और him for arranging online classes during this pandemic, यानी इस महामारी के दौरान आपको अपने Principal को thank you करते हुए लिखना है कि उन्होंने जो अरे-, अ, ऑनलाइन क्लास अरेंज करवाई उसके लिए उनको thanks करना है। तो चलिए एक बार मेरे साथ समझने की कोशिश करते हैं। See these are the clues जिनको आपको यूज करना है अपने लेटर में। तो शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले the Principal, उसके बाद स्कूल नेम। स्कूल नेम के लिए मैंने फॉर एग्जांपल किसी भी स्कूल का नाम रख दिया, राजकीय सर्वोदय बाल विद्यालय। फिर उसके बाद स्कूल का एड्रेस गांधीनगर दिल्ली 31। तो इस तरीके से हमारा ऊपर का पोर्शन पूरा हो गया है। उसके बाद डेट, जैसे कि समझाया था डेट 25 नवंबर 2020 जो आज की डेट है, और आप जिस दिन भी लेटर लिख रहे हैं उस दिन की यहाँ पर डेट आएगी। फिर सब्जेक्ट कि आप लिख क्यों रहे हैं वो लेटर, ग्रेटिट्यूड फॉर, आप यहाँ से एक वर्ड चूज करेंगे अरेंजिंग, अरेंजिंग ऑनलाइन क्लासेस, क्योंकि हमें इसी के लिए तो उनको thanks करना है ना। फिर उसके बाद रिस्पेक्टेड सर ओब्लिक मैम, तो अगर सर हैं तो सर, मैम है तो मैम। उसके बाद फिर हम बॉडी, जो हमने लिखा था बॉडी, उसको हम लिखेंगे कि आखिर हमने लेटर में लिखना क्या है। आई नेम ऑफ स्टूडेंट, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। मैंने फॉर एग्जाम्पल एक स्टूडेंट का नाम प्रमीत लिखा है। I Prameet on behalf of our class, फिर यहाँ पे जो उस स्टूडेंट की क्लास होगी, जो आपकी क्लास है वो लिखना है एट्थ बी। मैंने फॉर एग्जाम्पल लिखा I Prameet on behalf of our class eighth B of your school, यानी मैं प्रमीत अपनी क्लास के बिहाफ पर, अ, जो हमारी क्लास है आपके स्कूल की, thank you for arranging the much needed, यहाँ से हम एक और वर्ड चूज करेंगे ऑनलाइन, ऑनलाइन क्लासेस। तो अब इसका पूरे का मतलब हो गया कि मैं प्रमीत अपनी पूरी क्लास के बिहाफ पर आपको thanks करता हूँ कि आपने जो जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी ऑनलाइन क्लास वो अरेंज करवाई। We also thank all our, यहाँ से एक और वर्ड आया, कौन सा आएगा, teachers. We also thank all our teachers for preparing fruitful online lessons for us during these difficult times. यानी हम अपने सारे टीचर्स को thank करना चाहते हैं कि वो हमारे लिए ऑनलाइन लेसन तैयार करवा रहे हैं और कर रहे हैं और, अ, हमें समझा रहे हैं, वो भी इस मुश्किल भरे टाइम में।
Our classes were disrupted because of COVID nineteen. हमारी क्लास डिस्टर्ब्ड हो गई थी कोविड नाइन्टीन की वजह से and it was a great loss to our studies आएगा। यहाँ से आप एक और वर्ड चूज करेंगे स्टडीज। हमारी स्टडीज को बहुत नुकसान पहुंचा। फिर the online classes are very helpful. ये ऑनलाइन क्लासेस हमारे लिए बहुत हेल्पफुल हैं इन आर स्टडीज, हमारी पढ़ाई में। Give us an opportunity to interact face to face आएगा, face to face with our teachers and classmates. तो ये हमें एक अवसर देता है अपने टीचर्स और क्लासमेट्स से सामने बात करने का, फेस टू फेस बात करने का। Our online classes are going really well. हमारी ऑनलाइन क्लास बहुत अच्छी चल रही हैं and we are able to focus on our studies now. और अब हम अपनी स्टडीज पर दोबारा से फोकस कर पा रहे हैं। Kindly accept our sincere gratitude. तो हमारा ये आभार स्वीकार करें। फिर यहाँ पर लास्ट में आता है योर्स, योर्स ओबिडेंटली। फिर उसी बच्चे का नाम आएगा प्रमीत और उसकी क्लास एट्थ बी। इस तरीके से ये लेटर लिखा जाता है। So now that's all for this worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह वर्कशीट को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। And if you want to protect from coronavirus, then please wear a mask and wash your hands with soap and water regularly, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। Thank you very much.